गुड मॉनिंग इस्टुडेंट्स आजाओ सभी आपकी एक और बहुत ही महत्तोपुर्ण कलास शुरू हो चुकी है 10th NCIT Math हम सब पढ़ रहे हैं इस समय और exercise चल रहा 3.4 ध्यान से देखना कलास को पूरा देखना समझ में आने की गारंटी होगी साथियों हम सब पढ़ रहे हैं 2.84 में रैकिक समय करण क्या पढ़ रहे हैं 2.84 में रैकिक समय करण question number second इसमें हम करेंगे first question पिछली कलास में देख चुके हैं तो ध्यान से देखना और अपनी copy किताब खोल के बैठ जाओ पहले बुक लेके बैठोगे तब ज्यादा मजाएगा question अपनी book में देखना हम बोल रहा हूँ में ठीक ना फिर मैं हिंड दूँगा पहले question का जो दूसरे का पहला पार्ट है उसका हिंड से दूँगा हम नहीं करवाँगा और हाँ जो दूसरा पार्ट है और पाचवाँ उसको मैं बताऊँगा क्योंकि बड़ा है चलिए देखिए question number second है निम्न समस्याओं में रैखिक समिकरणों के यूग मों बनाईए और उनके हल यदि उनका अस्तित तो है तो ग्याद कीजिए कहने का मतलब है कि रैखिक समिकरणों का यूग मों बनाईए अगर उसका अस्तित तो है जो बात उसमें कही गई है तो उनके हल भी ग्याद कीजिए ठीक ना आप question देखना क्या कह रहा है question मैं आपको दिखाना चाहता हूँ ध्यान देना बुक लेके बैठिए नहीं तो मैं बोल रहा हूँ आप लिखते जाईए देखो मैं बोल रहा हूँ ना मुझसे बार बार question number इसमें का पहला देखना ये तो एक मुख हेडिंग थी कह रहा कि यदि हम answer में एक जोड़ दें तथा हर में से एक घटा दें तो भिन में क्या होता है एक में बदल जाती है और ये हर में एक जोड़ दें तो यह भिन एक बटा दो में बदल जाती है तो वह भिन ग्याद कीजिए कौन सी भिन है बात समझ में आई ना देखना आप मैं इसको final कर देना चाहता हूँ त्यान देना ये कुश्चन तो मैं अभी करवाओंगा बात में दूसरा है ये पहले वाली की में बात कर रहा था ना तो पहले आप मानोगे माना भिन बराबर यक्स बटे वाई ओ स्वरी हाँ मतलब यक्स बटे वाई ये तो भिन हो जाएगी तो पहले आप अंस और हर मानोगे लिखो माना भिन का अंस बराबर यक्स और हर बराबर क्या मानोगे वाई ठीक ये तो मान लोगे अंस मान लोगे हर मान लोगे अधा भिन बराबर क्या हो जाएगी यक्स बटे वाई हो जाएगी बात समझ में आई कर लेना जल्दी से और आगे सुनो कह रहा कि यदि उसके हर में एक जोड़ दें यही तो कह रहा ना और अंस में भी एक जोड़ दें तो एक में बदल जाती है परसना अनुसार यक्स बटे वाई दोनों में एक जोड़ो यही कह रहा ना ये बराबर क्या हो जाएगा वन ये समी करण एक हो जाएगा समी करण एक दूसरा क्या कहता है कि यदि हर में एक जोड़ते हैं तो एक बटा दो हो जाती है लिकना दूसरी सर्थ के अनुसार दूसरी सर्थ के अनुसार यक्स आपान वाई प्लस वन इक्वल क्या होती एक बट पिटा सा है मैं उसको देखता हूं आपके सामने है कुश्चन पढ़ लो जल्दी से ठीक ना और जितना मैंने हिंट्स दिया समी करन बना लोगे तो आप इसको कर लोगे इसमें कुछ नहीं है पर इच्छा नजदीख है जितना पढ़ाया जाए उसको नोट करते जाए और दि को गुनी हो जाएगी पहले एक तो बात कर रहा है कि पांच साल पहले क्या थी और एक कल्पना कर रहा है कि दस वर्स बाद इतना हो जाएगी तो कहरा फिर नूरी और सोनू की आयू कितनी है ग्यांत करना है चलिए लिखो हल इसमें आप मानोगे माना नूरी की वर्दमान आ नूरी मतलब एक लड़की होगी कोई है ना सोनू की आयू की तीन गुनी थी तो आप इसमें किसी की भी पहले मान सकते हो चाहे नूरी की मान लो चाहे सोनू की मान लो है ना तो हमने इसका मान लिया यक्स अब माना सोनू की वर्तमान आयू बराबर माना सोनू की वर्तमान आय बराबर वाई वर्स तो ये तो सब इनकी वर्तमान की बात हो गई कह रहा था कि तीन गुनी थी वो तो कब थी पांच वर्स पूर्ब भाई पांच साल पहले तीन गुनी थी लेकिन पांच वर्स पहले थी कितना अगर आज जो है वर्तमान में यक्स है तो पांच साल पहले कित लिखो क्या करना है अब यह तो आज की आयू मैंने माना है आज की मैं निकालना है लेकिन हम कुष्टन के अकॉर्डिंग चलेंगे करा कि पांच वर्स पहले कुछ ऐसा था कंडिशन पहले देखो तो लिखो पांच वर्स पूर्ब पांच वर्स पूर्ब नूरी की आयू बरा फिर अगली लाइन में लिखो पांच वर्स पूर्ब सोनु किया वबराबर वाई माइनस पांच वर्स ठीक इतना हो गया नोट करते जाओ फटा-फट हो गया ना बहुत अच्छे चलिए अच्छे बच्चे तो यह पहली स्थिति में हो गया साथियों अब लिखो प्रसना अन के तब हल किया करिए और जो हमाएं कोईश्चन नहीं लिखता हूं कभी-कभी तो आपके पास बुक तो होती ही है अगर बुक नहीं होगी तो कमेंट करना सब कोईश्चन अम लिख देंगे और दूसरी बात यह है कि बुक नहीं है तब भी आप सुनके तो लिख सकते हो मैं मैं बोलता हूं नहीं मिला जैसे अब आपको हिंदी लिखना तो आता ही होगा हिंदी लिखना आता है ना चलिए प्रस्णा अनुसार क्या कह रहा है एक बार फिर से कोईश्चन सुल लो कह रहा कि पांच वर्स पूर्भ नूरी की आयू सोनू की आयू की तीन गुनी थी है यही तो कह रहा था ना तो लिखिए नूरी की आयू कितना माना था मैंने यक्स माना था सोनू की आयू माना था क्या माना था वाई माना था ना तो लिखो प्रस्ना नुसार नूरी की आईव सोनू की आईव की देखो जिसके नाम के बाद की लगेगा उसी में गुड़ा करोगे तो साथियों यक्स माइनस वाई यक्स माइनस वाई नहीं यार यक्स माइनस पाँच था कितना था? यक्स माइनस पाँच ओके और ये वाई माइनस पांच, यही था ना, तीन गुनी बोल रहा था कि पांच गुनी, तीन गुनी ना, ठीक है, बहुत अच्छे, कर रहा था कि तीन गुनी थी, किस की आई की, सोनू की आई की, तो आप सोनू आले में तीन से गुड़ा करोगे, किस में करोगे, सोनू की आई समीकरण बन जाएगा उसके बाद दूसरी कंडिशन पर चले जाओगे तो चलिए इसको हल कर लेते हैं यक्स-5 इक्वल ये 3Y माइनस का 15 तो यक्स-3Y इक्वल माइनस का 15 और धन का ये 5 जो कि उधर जाएगा तो यक्स-3Y इक्वल ये माइनस का 10 आएगा ये समीकरण 1 बन गय क्या बन गया समी करन नंबर एक नोट कर लो जल्दी से ठीक ना चलिए अब हम चलते हैं दूसरी सर्थ के अकॉर्डिंग देखो बहुत ही बिश्तिरित मैं बता रहा हूं अब नीचे लिखो दूसरी सर्थ के अनुसार दूसरी सर्थ क्या है कॉष्चन में देखो एक बार फिर से एक लाइन हल करो फिर एक बार कॉष्चन पढ़ो फिर हल करो फिर एक बार कॉष्चन पढ़ो दूसरी सर्थ में कह रहा था कि दस वर्ष बाद नूरी की आयू सोनू की आयू की दोगुनी हो जाएगी तो भाई पह प्लास टेन वर्स माई सिंपल सी बात है आज जो लड़की या लड़का पांच साल का है दस साल बाद वो पांच धन दस पंदरा साल का हो जाएगा नीचे फिल लिखो दस वर्स बाद सोनू कियाईव बराबर तो यह हो जाएगा वाई धन दस वर्स ठीक ना बेरी गुड बहुत अच्छे अब क्या करोगे यह सिकेंड कंडिशन के अकॉर्डिंग है या लिख लेना दूसरी इस्तिती नीचे लिखो परसना अनुसार परसना अनुसार में कह रही थी कि दस वर्स बाद नूरी कियाईव सोनू कियाईव की दोगुनी हो जाएगी सोनू कियाईव की जिसके नाम के बाद की लगेगा उसी में गुड़ा करोगे यह बात बहुत ही इंपॉर्टेंट है याद रखना यह य प्लस टैन यह बात पकी ना दिख रहा नीचे था कोई समस्या नहीं न कोई इसू नहीं न ठीक न तो यह हो जाएगा साथियों नीचे दिखतो रहा है न आपको भी एक लाइन और यह हो जाएगा याक्स माइनस ट्वंटी और यह ट्वंटी से जब ट्यान सब्ट्रेक करोगे तो ट्यान आएगा समीकरण नंबर क्या बन जाएगा दो यह आपके दोनों इक्वेशन बन गए ना कि दोनों इक्वेशन बन गए कह रहा था कि इनको सवह ट्यांबर क्यूड्यात है यह कोंर के लिखिए यह का दोनों गें काम हीती अब ये लिखते हैं कि इनकोौ रहते हैं कि इनको हल करेंगे कॉसाइड में दिख रहा आ है ना कि आसएड में दिखु रहा है बहुत अच्छय बहुत मस्क दिख रहा है कोई दिक्कत नहीं चलिए अब लिखो कि देखो इनको चाहे आप इस्थापन से से रह wünлад कर दो वह बरे में एक्स के गुडांग बराबर है पहला है एक्स माइनस तीन वाई बराबर का दस माइनस का दस है दूसरा है एक्स माइनस यह साथियों क्या हो जाएगा यार यह टू आई ना टू आई हाँ एक्स माइनस टू आई बराबर का कितना टैन बस हल कर लो दोनों गुडांग देखो एक्स के बराबर है सिंपल सी बात है इसको हम क्या कर रहे है इसको हम बिलोपन विदी से हल कर रहे है घटा लेंगे घटाओ के चिन बदल जाएगा यह कट जाएगा यह पलस माइनस कुदे का माइनस कि 20 आएगा 2 equal दोनों तरफ माइनस इसलिए वा सनन्कायगा problem िरुजडी से आजों इनको नोट करना है विए किछाग ज्याओ किया हैगा तो कोई दिक्कत नहीं नो पभल्म, चुकि कोईश्चन ही अलग था भूक का, चलिए, तो यह हो गया, अब यह वाई कमान आप किसी भी समीकरण में रख दो, एक समीकरण निकाल से लो, लिख लो, वाई कमान समीकरण एक में रखने पर, y कमान समी करण 1 में रख दो समी करण 1 है x-3y बराबर माइनस 10 y कमान 20 आया है x-3 गुड़े 20 माइनस का 10 तो x-23 तियाई 60 माइनस का 10 तो x बराबर माइनस का 10 और प्लस का 60 तो x बराबर आजाएगा 50 तो साथियों इस तरह से आ गया नूरी 50 साल की थी और सोनू 20 साल का था बात समझ में आई ना नीचे लिख लेना एक लाई ना और अता अता नूरी की आयू यक्स बराबर 50 वर्स तथा सोनू की आयू y बराबर 20 वर्स देखो कितना अच्छा हो गया ना सब आ गया फटा फट नोट कर लो और तुरंद लिख लो इसके आगे अगला कुश्चन हम आपको अगली कलास में जरूर बताएंगे आप सभी वीडियो देखना अभी इंडी स्क्रीन में उसका लिंक मिल जाएगा नहीं तो डिस्क्रेप्शन में देखना मिल जाएगा फिर भी नहीं मिलता उपर नंबर है न संपर्क करना में तो एक बात मैं आपको और बता दूँ अगर आप PBRS Study का Apps इंस्टाल करते हैं प्ले स्टोर से जिसकी लिंक आपको डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगी या फिर आप प्ले स्टोर पर PBRS Study लिखके सर्च कर सकते हैं तो आपको विल्कुल फ्री में Apps में सारी कलास मिल जाएगी और कुछ कलास ऐसी हैं जो पेड़ वाली हैं अगर आप चाहेंगे तो Apps से परचेज भी कर पाएंगी नहीं तो आप फ्री वाली देखना तो Apps सो जरूर इंस्टाल करना और लागिन करना अपना email ID डालना mobile number डालना password खुद से बनाना है जिसमें आप अपना mobile number डाल सकते हो password में या फिर किसी का नाम लिख सकते हो कुछ भी करके password खुद बना लेना कोई एक टेक्निकल हेल्प चाहिए तो उपर दियेगे WhatsApp और call के number पे संपर्क करना सुक्रिया तैंक्यू और चलते चलते एक निवेदन होगा इस class को अगर आप YouTube पर देख रहें तो PBR Study का channel number 3 सबस्क्राइब करें और अगर Facebook पर देख रहें तो PBR Study के पेच को अबस्क्राइब करें अगर Instagram या Twitter पर देख रहें तो हमें follow करें जिसे से कि हम आपको बेहतर से बेहतर सर्विस दे सकें और एक बिनमर निवेदन और परातना होगी आप सभी से कि इस class को अपने सभी दोस्तों को जरूर सेयर करना साथी हो अगर आप इस class को अपने दोस्तों को सेयर करते हो तो हमारा हंसला बढ़ेगा जो रात में ये इतना देर देर में class record होती है हम आपके लिए कुछ और बेहतर कर सकेंगे इसलिए हमारी आपसे एक बिनम्र निभेदन है इस class को अपने कम से कम तीन दोस्तों को जरूर सेयर करना वाटसप पे ठीक ना? वाटसप और फेस्बूक पर हर जगा भेजना अगर आप इतना करोगे ना तो हम आपके लिए फ्री की class लाते रहेंगे